हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल digitech gyan में। तो आज की इस वीडियो में हम बहुत बड़ी जो अपडेट है वो आप सबके लिए लेके आए हैं, जो खास करके स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। तो छुट्टियों में जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से काफ़ी सारे जो दिशा निर्देश है वो स्टूडेंट्स के लिए जारी किए जा रहे हैं। स्कूलों को भी जो इंस्ट्रक्शन है वो जारी की जा रही है, क्योंकि एक जुलाई से जो स्कूल हैं वो खुलने वाले हैं। तो इसी के संबंध में जो डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर हैं उनको जो दिशा निर्देश दिए गए हैं कि जो स्टूडेंट्स की जो जानकारी है उनको प्रोवाइड की जाए। तो कौन से स्टूडेंट्स की जानकारी उन्होंने मांगी है या कौन से जो स्टूडेंट्स हैं उनको जो फैसिलिटी जो है वो सरकार देने वाली है, तो उसके संबंध में जो पत्र है वो जारी किया गया है। तो उसके बारे में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे नेक्स्ट जो भी अपडेट्स आएंगी वो आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पंजाब के जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर हैं पूरे पंजाब में उनको जो पत्र है वो जारी किया गया है। तो इसमें बताया गया है कि साल 2024-25 सेशन के दौरान विद्यार्थियों को जो रियायती पास बस के लिए दिए जाएंगे उसके संबंध में जो लेटर है वो जारी किया गया है कि जो स्टूडेंट्स हैं जो स्कूलों में पढ़ते हैं, चाहे वो सरकारी है चाहे वो एडेड स्कूल है, उन स्कूलों में जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं और दूर से वो अपने स्कूल में जाते हैं तो उनके लिए बस पास बनाने के लिए जो इंफॉर्मेशन है वो मांगी जा रही है। तो यहाँ पर बताया गया है कि एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से पंजाब के जितने भी स्कूल्स हैं वहाँ पे सीनियर सेकेंडरी लेवल पर जो नए स्टूडेंट्स दाखिल हुए हैं या पहले दाखिल विद्यार्थियों की क्लासेस चल रही हैं, तो इसलिए आप अपने जो जितने भी आपके अंडर जो सरकारी एडेड स्कूल हैं उनकी जो लिस्टें हैं वो भेजी जाएं, जिससे कि जो रियायती दर पास है स्टूडेंट्स को प्रोवाइड की जाए। तो उनकी जो गिनती है वो मांगी गई है, जिससे कि डायरेक्टर स्टेट ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को और managing director PEPSU road transport corporation Patiala को भेजी जा सके। तो इसकी जो सूचना की एक कॉपी जो है वो दफ्तर को भेजी जाए, जिससे कि जो भी संबंधित इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी तरफ से जो भेजी गई सूचना है उनको क्लेम का जो भुगतान है वो आ, करते समय सूचियों से मिलान किया जा सके। इसके अलावा विद्यार्थियों को बस पास बनाने में किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना आए और जो भी संबंधित लिस्टें हैं वो सिग्नेचर के साथ भेजनी जो है वो श्योर की जाए। तो इस तरह से जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से जो भी सीनियर सेकेंडरी स्कूल्स हैं वहाँ पर जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उनकी जो लिस्टें हैं वो मंगाई जा रही हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स को रियायती दर में जो बस पास है वो प्रोवाइड किया जा सके। तो इसके लिए स्टूडेंट्स को अगर कोई स्टूडेंट्स दूर से आता है तो उनको अब फैसिलिटी जो है वो मिल जाएगी कि वो बस पास से अपने स्कूल में जा सकते हैं, जिससे कि उनको कम खर्चा जो है वो करना पड़ेगा। इस तरह सरकार की तरफ से काफ़ी सारी जो फैसिलिटीज़ हैं उस स्टूडेंट को टाइम पर टाइम जो है वो प्रोवाइड की करती हैं। तो इसी तरह से अब जो स्टूडेंट है जो जो दूर से आते हैं उनके लिए बस पास की जो फैसिलिटी है वो भी प्रोवाइड की जा रही है। तो इसके संबंध में जो भी एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से सभी जो इन्फॉर्मेशन है वो मांगी जा रही है। तो ये थी आज की वीडियो की बहुत बड़ी जो अपडेट है। छुट्टियों के दौरान ये अपडेट आई है, बाकी जो भी अपडेट्स और आएंगी स्कूल खुलते ही और भी काफ़ी सारी जो अपडेट्स हैं वो आती रहेंगी, तो हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। चैनल में नहीं है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।